नमस्कार मी भीम राव लोनारे आप लब पुन्ना एकदा IBM TV9 मदे स्वागत करीटा है आपन बगुया आजची खास बात सबसे पहले तो मैं सबी दर्शो पो मेरा प्यारबोरा नमस्कार गई असल में कामती विदान सभाग शेत्र में मैंने जो चिनाव लड़ने का निर्णा लिया सबसे पहले तो कामती विदान सभाग कामती जो बाबा साथ के आंदुरन का गड़ा तुलेश और बाबा साथ हमबेटकर की मुमेंट वहां से आगे बड़ी है उसे के साथ में जैभीम का नारा जो पूरे भारत के कोने कोने में फैरा है उसके जो जनक है बाबु हर्दा सेलन वो उसे शहर से है कामती ये आईटियासिक शहर है धम्मका केंडर भी रहा है कामती तो इसलिए मैंने कामती को चुना कि इस आंदोरन को फिर से बढ़ाने के लिए कई पिछड़ सा गया था कामती में बाबा साथ का आंदोरन इस आंदोरन को फिर से मजबुत करने के लिए वहां पर मैं चुनाव लड़ने का निरने किया और जहां तक खाम्ती के विकास की बात है तो पिछले कुछ अर्सों से पामरिस के भी आमदर वहाँ पर रहे हैं कुछ मंत्री भी बने हैं वहाँ से इसके अलवा भारती जन्ता पार्टी के भी अभी वर्तमान रुपालत मंत्री और भारती जन्ता पार्टी के एमेले है हम लोग देखते हैं कि 15 सालों में आमदर रहने के बावजुद भी भारती जन्ता पार्टी के पालत मंत्री ने कि खाम्ति में विशेशकर ऐसा कोई भी रवस्ता नहीं किया अमेशा ही विकास को लेकर पक्षपात के पक्षपात उन्होंने खाम्ति के साथ किया ऐसा मुझे लगता है जैसा कुछ अलाकि कुछ डेवलप्मेंट कोराडी और कुछ आजू-बाजू में उन्हें अपने एक शेकर के घर के आसके पास लेकिन खाम्तिक शेकर में ऐसा कोई प्रोजेक्ट ऐसा किसी प्रकार का उद्धोगंदा युवाव के लिए रोजगार आईसी कोई भी रवस्ता विशेशकर काम की शहर में नहीं की है उसके अलावा कर हम लोग देखते हैं तो पामरिस भी हो उसके पहले पामरिस भी वहाँ पर छूल कर आई है तो पामरिस ने भी चाहे शिक्षा के अक्षेतर में हो रोजगार के अक्षेतर में हो या स्वास्ते के शेतर में हो या किस को यह बार जो सारी चीजे उनों ने आश्वासन दिया थे जन्ता को तो जन्ता को यह लग रहा है कि उन्हें सही मायने में मुर्ख बनाकर अपने 15 साल भारती जन्ता पार्टी के अमेले ने भी निकला है इसके पहले कॉंग्रेस ने भी निकला है और काम्ती का विकास अभी तक इस तरकार से सर्वांगिर होना चाहिए का उन नहीं है तो हम लोग खाका इस तरीके से तैयार कर रहे है कि आने वाले समय में अगर जन्ता हमको मौका देती है तो विशित दोर पर शिक्षा का स्कर वहापर इस तरीके से स्कूलों में मजबूत होगा उसकर बढ़ाने की लड़ जगड के त्योना हो उन लोग उसको लाने का काम्ती जगान समांग प्रयास करें को काम्ती में जन्ता के बीच में जोगी लोग चुनके गए इसके पहले पालकमंत्री जी भी अगर गए या कॉमरिस के भी लोग गए तो उन्होंने हमेशा ही तिकनी चोपड़ी बात पर नहीं हुआ है तो इसी के लिए वहाँ जन्ता भी ठगवा मैसूस कर रही है और इसलिए इस बार सोच रही है कि कॉंग्रेस और बीजेटी को छोड़कर हम तीसरा परिया जहां वहाँ तैयार करेंगे मुझे लगता है कि जन्ता का जिस प्रकार से साथ मिल रहा है तो निशिक तोर पर हम इस बार बहुत बड़ी ठाकत बनकर उखरेंगे और कॉंग्रेस और बीजेटी को बराबरी के ठगकर देते हुए हम इस चिना जितने का बिल्कुल बिल्कुल प्रयास करेंगे कामठी की जन्ता से यही निविदन करना चाहूंगा कि आप लोगों ने अभी तक कॉंग्रेस पर भरुसा किया लेकिन जिस कॉंग्रेस पर भरुसा करते हुए आप लोगों ने उनकी सत्ता अभी तक लाई तो कॉंग्रेस ने पिछे कामठीक शेत्र में किसी भी प्रकार का विकास नहीं किया, कामठिक शेतर के जनता को स्वास्ते की सुविदाई लेने के लिए 20 किलो मेटर दूर आकर नाकपूर में मेडिकल और मेडिकल में इलाज कर आने के लिए आना पड़ता है, चाहे किसी प्रकार की M.I.D.C. हो तो मौधा में गवाह से कामठी से लेके मौधा मौधा की भी जनता वहां सकती है, महादुला कुराडी की भी जनता वहां सकती है, और एक अच्छा विकास अगर कामठी में अगर करते हैं, तो पुरी विदान सभा को अच्छे तरीके से वहां विकास की धारा वहां बह सकती है, इसलिए मैं चाहूंगा, कामठी को आने वा तर प्रेक्षा कानू ही होती आची खाज बात मी भीटी आप कोड़े एक विशेश बात मी सुबत तर आईब्म टीवी नाइन ला सब्सक्राइब करा लाइक करा आमचा बात में भगने साथी www.ibmtv9.in